Subscribe कीजिए आपके अपने चैनल theultimatefoundation को and please press the bell icon for the latest update on GK, GS and GA. Welcome friends to our channel theultimatefoundation. तो आज ये अगस्त के फोर्थ वीक का Current Affairs है जो कि 23 अगस्त से 31 अगस्त तक का होगा। सो चलिए हम चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, टिकटॉक कंपनी के किस सीईओ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? Which CEO of TikTok company has resigned from his post? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Kevin Mayer. Kevin Mayer जो टिकटॉक के करंट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे, उन्होंने अभी रिसेंटली इस्तीफा दे दिया है। भारत में बैन के बाद अमेरिका में भी संकट का सामना कर रहे टिकटॉक के सीईओ ने इस्तीफा दे दिया है। अभी रिसेंटली इंडिया में टिकटॉक बैन हुआ था और कंसिक्वेंटली अमेरिका ने भी टिकटॉक पे बैन करने की बात कर दी है उसकी सुरक्षा के दृष्टिकोण से। और आपको बता दें कि टिकटॉक की जो मूल कंपनी है, टिकटॉक की जो होल्डिंग कंपनी है, उसका नाम क्या है? बाइट डांस। ये आप ध्यान रखेंगे, ByteDance is the holding company of TikTok. तो हम चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। इंग्लैंड के दिग्गज तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में कितने विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं? England veteran fast bowler James Anderson has become the first fast bowler to take how many wickets in the international test cricket? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 600 विकेट्स। अभी रिसेंटली जेम्स एंडरसन ने 600 विकेट लेकर ये खिताब अपने नाम किया है। आप देख सकते हो। इनसे पहले, इनसे आगे कौन-कौन है, मतलब 600 से ऊपर विकेट लेने वाले आप देख सकते हो मुथैया मुरलीधरन है, 800 विकेट ले चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया के सेन वॉर्न है, 708 विकेट ले चुके हैं। और भारत के अपने अनिल कुंबले हैं जो कि 619 विकेट टेस्ट में ले चुके हैं। सो अभी जेम्स एंडरसन ने ग्लेन मैकग्रा का रिकॉर्ड तोड़ा है जो कि 563 विकेट ले चुके थे और ग्लेन मैकग्रा ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर थे। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, 200 अरब की संपत्ति वाले विश्व के पहले व्यक्ति निम्न में से कौन बन गए हैं? Who among the following become the first person in the world with assets of 200 billion dollars? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है, आपको जरूर पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जेफ बेजोस, जो कि अमेजन के फाउंडर हैं। सो जेफ बेजोस अमेजन का फाउंडर है, आप देख सकते हो। बिल गेट्स किसके फाउंडर है? बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। मार्क जुकरबर्ग किसके फाउंडर हैं? तो फेसबुक के। एंड बिनी बंसल किसके हैं? तो कि फ्लिपकार्ट के। सो जेफ बेजोस 200 अरब डॉलर की संपत्ति वाले धरती पर पहले व्यक्ति बन गए हैं। 26 अगस्त 2020 को अमेजन संस्थापक और सीईओ जेफ बेजोस की संपत्ति बढ़कर 204.6 अरब डॉलर हो गई है। दुनिया के जो दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं बिल गेट्स, उसकी संपत्ति कितनी है? 116.1 अरब डॉलर। सो काफी कम है अभी उनसे।
सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया है? In which state India's longest river ropeway has been inaugurated? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Assam. Assam में अभी रिसेंटली इंडिया का लॉन्गेस्ट रोपवे बनाया गया है। आप देख सकते हो फोटो। अच्छा, मैं फोटो इसलिए लाता हूँ ताकि आपको विजुलाइज कर सके आप चीज़ों को और बहुत ही ईजिली याद कर सके। कभी कभी क्या होता है एग्जाम में आपको आंसर क्लिक नहीं होगा ऑप्शन देख के, तो अगर आपके माइंड में वो फोटो विजुलाइज है तो आप फटाक से आंसर क्लिक कर सकते हो। तो थोड़ा सा फोटो पर भी ध्यान दीजिए आप लोग। सो ये इंडिया का लॉन्गेस्ट रोपवे है असम में, जो कि कितना लंबा है, 1.8 किलोमीटर लंबा है, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी को आपस में जोड़ता है। और इसका ऑलमोस्ट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितना होगा, 56 करोड़ रुपए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, UEFA championship league 1920 किसने जीती? Who won the UEFA championship league 1920? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है एफसी बायर्न म्यूनिक। अगर आपको नहीं पता है यूईएफए क्या है तो यूईएफए है union of European football association. So इसके विजेता रहे अभी एफसी बायर्न म्यूनिक। सो 23 अगस्त 2020 को German football club Bayern Munich ने यूरोपीय फुटबॉल संघ यूईएफए चैंपियंस लीग 1920 के संघ में अपनी छठवीं जीत हासिल की है। सो इन्होंने फाइनल में पेरिस सेंट जर्मन को हराया है एक जीरो से। और ये कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो पुर्तगाल के एस्टाडियो दा लूज लिस्बन में हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, दिल्ली दंगा 2020 द अनटोल्ड स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Delhi riot 2020 the untold story? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Monika Arora. So इस पुस्तक के जॉइंट ऑथर्स कौन-कौन है? मोनिका अरोड़ा, सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा मल्होत्रा। आप देख सकते हो सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा मल्होत्रा भी इसके को ऑथर हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पाकिस्तान सरकार ने निम्न में से किस पूर्व प्रधानमंत्री को भगोड़ा घोषित करके ब्रिटेन सरकार से प्रत्यर्पण की मांग की है? Which of the following former prime minister has been demanded by the Pakistan government as extradition from the UK government? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Nawaz Sharif. So Nawaz Sharif को पाकिस्तान सरकार ने भगोड़ा घोषित कर दिया है और उस और यूके सरकार से उसके प्रत्यारोपण की मांग की है। सो, पाकिस्तान के तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके नवाज शरीफ इलाज के लिए लंदन में है। भ्रष्टाचार के एक मामले में शरीफ को एक जवाबदेही अदालत ने कैद की सजा सुनाई थी।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, किस दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2020 की कक्षा में शामिल किया गया था? Which South African player was inducted into the International Cricket Council ICC Hall of Fame 2020 class? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Jacques Kallis. Jacques Kallis को 2020 में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। जैक कैलिस के अलावे लीसा स्टालेकर जो ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर है, जहीर अब्बास जो पाकिस्तान के प्लेयर है, इसको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में 2020 में जगह मिला है। तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम जो है वो क्रिकेट में लंबे और शानदार इतिहास से खेल के दिग्गजों की उपलब्धियों को पहचानता है। सो जो बहुत ही रिनॉर्ड प्लेयर है, बहुत लंबे समय तक अच्छा प्रदर्शन किया है, सो उसको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वित्त मंत्रालय के मुताबिक अब कितने लाख रुपए तक के सालाना कारोबार वाले कारोबारियों को जीएसटी से छूट उपलब्ध है? So according to finance minister, businessman with how much turnover is exempted under GST? Friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 40 लाख रुपए। पहले ये लिमिट 20 लाख रुपए की हुआ करती थी, अब ये 40 लाख की हो गई है। और इसके अतिरिक्त डेढ़ करोड़ रुपए के टर्नओवर वाले लोगों को कंपोजिशन स्कीम का भी ऑप्शन अवेलेबल है। कंपोजिशन स्कीम क्या होता है? तो कंपोजिशन स्कीम में जीएसटी जो बिजनेसमैन होते हैं उनके पास एक ऑप्शन होता है कि वो सारे टर्नओवर पे वन परसेंट टैक्स पे करके सारे अदर फॉर्मेलिटीज से मुक्त हो सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य के सीएम ने राज्य की पहली समुद्री एम्बुलेंस प्रतीक्षा का उद्घाटन किया? Which state CM inaugurated the state first sea ambulance called Pratiksha? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Kerala. Kerala government ने अभी रिसेंटली समुद्री एम्बुलेंस का उद्घाटन किया है। सो केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने राज्य के पहले पूर्ण रूप से सुसज्जित समुद्री एम्बुलेंस प्रतीक्षा का उद्घाटन किया है। समुद्र में बचाव कार्यों के लिए कोच्चि में मत्स्य विभाग द्वारा अधिग्रहित किया गया था। प्रतीक्षा कोचिन शिपयार्ड, इसको किसने बनाया है? तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने, CHSL ने। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 500 विकेट हासिल करने वाले पहले गेंदबाज कौन बने? Who became the first bowler to get 500 wickets in T twenty international? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Dwayne Bravo. So Dwayne Bravo अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए। सो ड्वेन ब्रावो किस देश के खिलाड़ी हैं? तो वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं। वेस्ट इंडीज के एक ऑलराउंडर प्लेयर हैं जो कि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों में बहुत ही माहिर हैं। सो, उन्होंने Caribbean Premier League that is CPL 2020 के मैच में अपनी टीम ट्रिनबागो नाइट्स राइडर और सेंट लूसिया हुक्स के बीच उपलब्धि हासिल की।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, किस राज्य सरकार ने हाल ही में इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की है? Which state government has recently launched Indira Rasoi Yojana? So Indira Rasoi Yojana कौन से गवर्नमेंट ने रिसेंटली लॉन्च किया है? सो, इस प्रश्न का सही आंसर है option number B Rajasthan. Rajasthan government ने अभी रिसेंटली इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है। सो, इस इंदिरा रसोई योजना में क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं? सो, इसके तहत जरूरतमंद और गरीबों को आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वस्थ और पौष्टिक भोजन मिलेगा, जिसमें राज्य सरकार राजस्थान गवर्नमेंट ने प्रतिवर्ष हंड्रेड करोड़ रुपए खर्च करेगी अराउंड। सो यह इंदिरा रसोई योजना राज्य के 213 शहरी स्थानीय निकायों में तीन सौ अट्ठावन रसोई में चलेगी और इसमें एक्चुअली राज्य सरकार ने बारह रुपये का अनुदान दिया है और आठ रुपये खाने वाले लोगों को देना पड़ेगा। सो टोटल कॉस्ट पर थाली कितना पड़ेगा? ट्वेंटी रुपीज, जिसमें बारह रुपये सर, राज्य सरकार देगी और आठ रुपये जो व्यक्ति इसका लाभ लेना चाहेगा। सो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य निम्न में से कौन सा होगा? Which of the following will be the first state to implement the national education policy 2020? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C Karnataka. So Karnataka state will be the first state जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को अपने स्टेट में लागू करेगा। तो केंद्रीय कैबिनेट ने पिछले महीने नई शिक्षा 2020 को हरी झंडी दे दी है। यह 1986, अब ध्यान रखेंगे, यह 1986 की शिक्षा नीति की जगह लेगा। तो पहले नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 हुआ करता था, जो कि अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 हो जाएगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, सिक्किम के नामची में किस भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जाएगा? In Namchi, Sikkim, a stadium will be named after which of the former Indian football captain? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A Bhaichung Bhutia. Bhaichung Bhutia के नाम पर अभी सिक्किम में एक स्टेडियम बनाया जा। भारत में अब तक यह पहला स्टेडियम होगा जिसका नाम किसी फुटबॉलर के नाम पर होगा। साल उन्नीस सौ पंचानवे में भारतीय सीनियर फुटबॉल टीम के पदार्पण पदार्पण करने वाले बाईचुंग भूटिया ने 2011 में फुटबॉल से संन्यास ले लिया था। उन्हें साल 1998 में अर्जुन अवार्ड और 2008 में पद्मश्री का अवार्ड मिल चुका है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, केंद्र सरकार द्वारा अश्विनी भाटिया को किस बैंक का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? Ashwini Bhatia has been appointed as the new managing director of which bank by the central government? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी SBI. अभी रिसेंटली अश्विनी भाटिया को न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है एसबीआई का।
सो अश्विनी भाटिया SBI के चौथे प्रबंध निदेशक हैं। अश्विनी भाटिया वर्तमान में वर्तमान में SBI म्यूचुअल फंड में प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में काम कर रहे हैं। उन्हें पीके गुप्ता के स्थान पर नियुक्त किया गया है, जो कि 31 मार्च से सेवानिवृत्त हुए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, क्रिकेट ड्रॉन किस प्रसिद्ध कोच पर एक पुस्तक है? Cricket Drawn is a book on which famous coach? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Vasudev Jagannath Paranjape. So यह वासुदेव जगन्नाथ परांजपे की किताब 2 सितंबर 2020 को जारी होगी। यह पुस्तक वासुदेव परांजपे के बेटे और वर्तमान राष्ट्रीय चयनकर्ता जतिन परो परोपवे के क्रिकेट पत्रकार आनंद बासु के साथ मिलकर लिखी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, इकतालीसवें जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की? Who chaired the forty first GST council meeting? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Nirmala Sitharaman. हमारे फाइनेंस मिनिस्टर अभी recently forty first GST council meeting का अध्यक्षता किया है। सो 27 अगस्त 2020 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने फोर्टी फर्स्ट जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता की और इस बैठक में राज्यों के मुआवजे और राजस्व घाटे पर चर्चा की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने सरकारी नौकरी में प्रदेश के लोगों को निम्न में से कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? Recently MP government has announced which of the following percent reservation for the people of the state in the government jobs. So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 100%। सो अभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने मध्य प्रदेश के लोगों को 100% रिजर्वेशन दिया है वहां के गवर्नमेंट जॉब के लिए। दसवीं या बारहवीं की परीक्षा मध्य प्रदेश से उत्तीर्ण करने वाले ही प्रदेश के सेवा के लिए पात्र हो सकेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, MCWC that is mental calculation world cup में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने हासिल किया? Who won the first gold medal for India in MCWC? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Neelkanth Bhanuprakash. So mental calculation world cup में अभी नीलकंठ भानुप्रकाश ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। ये बहुत ही रिसेंट न्यूज है और बहुत ही चर्चे में रहा है ये न्यूज। सो हैदराबाद के 20 वर्षीय नीलकंठ भानुप्रकाश ने 15 अगस्त 2020 को MSO that is mind sports olympiad द्वारा आयोजित मानसिक गणना विश्व cup that is mental calculation world cup में भारत के लिए स्वर्ण पहला स्वर्ण पदक जीता है। तो MCWC एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है जो जर्मनी में हर दो साल में आयोजित किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, किस देश की सरकार ने अपनी कोविड 19 वैक्सीन स्पुतनिक 5 के उत्पादन और तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल के लिए भारत से सहयोग मांगा है? Which country's government has sought cooperation from India for the production of its COVID-19 vaccine Sputnik 5 and the third phase clinical trial? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रशिया। रूस ने भी रिसेंटली भारत से मदद मांगी है, किस लिए? तो कोविड 19 वैक्सीन जिसका नाम स्पुतनिक 5 है उसके टेस्टिंग क्लिनिकल ट्रायल के लिए।
सो, रूस ने कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के उत्पादन के लिए भारत से सहयोग मांगा है। कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन पर राष्ट्रीय विशेष विशेषज्ञ समूह ने 22 अगस्त को हुई बैठक अपनी बैठक में इस मुद्दे पर चर्चा की। Gamaleya scientist research institute of epidemiology and microbiology ने रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड के साथ मिलकर स्पुतनिक फाइव तैयार की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, आईएनएस विराट को किस राज्य में विघटित किया जाना है? In which state is INS Viraat to be dismantled? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए गुजरात। अभी आईएनएस विराट को गुजरात में डिसमेंटलिंग किया जाना है। सो आईएनएस विराट सो आईएनएस विराट जिसने 30 साल से अधिक समय तक भारतीय नौसेना की सेवा की है, इसको गुजरात के अलंग में ध्वस्त किया जाना है। जहाज को 3 साल पहले विघटित किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, किस बैंक ने अपने डिजिटल परिवर्तन में तेजी लाने के लिए एक्सेंचर के साथ भागीदारी की है? Which bank partnered with Accenture to accelerate its digital transformation? So किसने किया है? सो आरबीएल ने किया है। रत्नाकर बैंक लिमिटेड ने अभी एक्सेंचर के साथ अपना पार्टनरशिप किया है। सो एक्सेंचर एक आईटी जायंट है, आईटी की बहुत बड़ी कंपनी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, जिसका हेडक्वार्टर आयरलैंड में है। आरबीएल बैंक ने बैंक की सूचना प्रौद्योगिकी प्रणालियों की भविष्य की तत्परता को बदलने के लिए और बढ़ा बदलने और बढ़ाने और अपनी डिजिटल परिवर्तन यात्रा में तेजी लाने के लिए एक्सेंचर एक्सेंचर के साथ एक रणनीति साझेदारी की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, नुआखाई जुहार त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? In which state is the Nuakhai Juhar festival celebrated? So friends, इस क्वेश्चन का आंसर है सी, ए और बी दोनों, I mean Orissa and Chhattisgarh दोनों में नुआखाई जुहार नामक फेस्टिवल मनाया जाता है। सो 23 अगस्त 2020 को रिसेंटली मनाया गया है। उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़ एवं अन्य पड़ोसी राज्यों में नुआखाई जुहार त्योहार मनाया गया। यह यह मौसम की नई फसल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। इसे नुआखाई परब या नुकाही भेंटघाट भी कहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, डिजिटल ग्राहक अनुभवों को बढ़ाने के लिए एडोब के साथ किस बैंक की भागीदारी है? Which bank has partnership with Adobe to enhance digital customer experience? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी HDFC। अभी रिसेंटली HDFC ने एडोबी के साथ साझेदारी की है ताकि उसका डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इन्हेंसमेंट हो सके। सो 27 अगस्त 2020 को HDFC बैंक ने अपने ग्राहकों के डिजिटल अनुभवों को बढ़ाने के लिए एडोब के साथ रणनीतिक साझेदारी की है।
सो साझेदारी एडोब एक्सपीरियंस क्लाउड सॉल्यूशंस द्वारा संचालित है और एचडीएफसी बैंक को किसी भी समय और कहीं भी नए ग्राहकों के साथ व्यक्तिगत डिजिटल अनुभव प्रदान करने की मदद करेगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, काला सागर में प्राकृतिक गैस के भंडार की खोज किस राष्ट्र ने की? Which country discovered the natural gas reserve in the Black Sea? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तुर्की। अभी टर्की ने रिसेंटली ब्लैक सी में नेचुरल गैस रिजर्व्स की खोज की है। सो 21 अगस्त 2020 को तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयप एर्दोगन ने काला सागर तट में बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की घोषणा की है। राष्ट्रपति द्वारा यह घोषणा 320 बिलियन क्यूबिक मीटर प्राकृतिक गैस की खोज की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, केंद्र सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास के लिए निम्न में से किस हेल्पलाइन की सेवा शुरू की है? Which of the following helpline services has been started by the central government for mental health rehabilitation? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, किरण। अभी रिसेंटली किरण नामक एक हेल्पलाइन सर्विस स्टार्ट किया गया है जिसका उद्देश्य मेंटल मेंटल हेल्थ रिहेबिलिटेशन है। किरण हेल्पलाइन सेवा शुरू किया है। यह एक फ्री हेल्पलाइन है जिसे केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य मानसिक स्वास्थ्य पुनर्सुधार संबंधी सेवाएं उपलब्ध कराने के साथ साथ हेल्पलाइन का उद्देश्य तनाव, चिंता, डिप्रेशन, स्ट्रेस डिसऑर्डर और महामारी के चलते पैदा हुए मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी आपातकालीन सेवाएं उपलब्ध सेवाएं उपलब्ध कराना उपलब्ध कराना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से किस देश में खुदाई के दौरान 300 मीटर नीचे 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्ति मिली है? In which of the following countries 3800 years old statue of Kiran Devi has been found 300 metre down during excavation? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नेपाल। अभी नेपाल में रिसेंटली 3800 साल पुराना किराट देवी की मूर्ति मिली है। नेपाल के धूलीखेल में करीब 3800 साल पुराना किराट देवी की मूर्ति मिलने से पुरातत्वविद और विरासत को सहेजने वाले लोग उत्साहित हैं। इन मूर्तियों को जमीन से करीब 300 मीटर नीचे पाया गया है। बताया जा रहा है कि यह मूर्ति नेपाल की सबसे पुरानी मूर्तियों में से एक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, वित्त मंत्रालय द्वारा राज्यसभा में प्रस्तुत किए गए आंकड़ों के मुताबिक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे शीर्ष राज्य कौन सा है? According to the data presented in the Rajya Sabha by the Finance Ministry, which is the top state in, in the list of loans to women under the Pradhan Mantri Mudra Yojana? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर option number C, Tamil Nadu. So Tamil Nadu state जो है वो टॉप पे रहा है लोन्स टू वुमेन, वुमेन को लोन्स देने में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। तमिलनाडु प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में सबसे ऊपर रहा है। इसके बाद पश्चिम बंगाल और कर्नाटक का स्थान है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी को देखते हुए ड्राइविंग लाइसेंस एवं वाहन संबंधी अन्य दस्तावेजों के नवीनीकरण की सीमा कब तक के लिए बढ़ा दी है? How long has the central government increase the renewal limit for driving licence and the other vehicle related document in the view of corona pandemic? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी 31 दिसंबर तक बढ़ा दिया गया है। सो कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से पहली बार दस्तावेजों को रिन्यू करने की अवधि को बढ़ाकर 30 जून कर दिया गया था। इसके बाद दूसरी बार उसे बढ़ाकर 30 सितंबर किया गया था और अभी तीसरी बार अभी बढ़ाया है 31 दिसंबर तक कर दिया गया है। तो इसका उद्देश्य जनरली ये है कि भीड़ भाड़ इकट्ठा ना हो ताकि कोरोना वायरस को हम लोग रोक सकें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय Railway ने किस वर्ष तक अपनी 33 बिलियन से अधिक इकाइयों की ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करने के लिए निर्धारित किया है? By which year Indian Railways has earmarked to meet its energy requirement of more than 33 million billion units? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर नंबर बी 2030। सो 27 अगस्त 2020 को भारतीय Railway ने अपनी सभी ऊर्जा जरूरतों के लिए 100% आत्मटिकाऊ बनने और राष्ट्रीय सौर में योगदान देने के लिए केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष वेद प्रकाश गोयल की अध्यक्षता में हितकारों के साथ कई विषयों पर चर्चा करने का आयोजन किया है। भारत का मिशन 2033 तक Railway के लिए 100% विद्युतीकरण प्राप्त करने की महत्वाकांक्षी योजना के साथ भारतीय Railway की ऊर्जा खपत 2030 तक 33 बिलियन से अधिक इकाइयां बनाने वाली है, जिसकी वर्तमान वार्षिक आवश्यकता लगभग 21 बिलियन यूनिट है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। मैं कोशिश करता हूं कि हमेशा आप लोगों के लिए बहुत अच्छे कंटेंट लाऊं और ये जो 30 बेस्ट MCQs हैं, सेलेक्टिव MCQs, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके आगामी एग्जाम के लिए। So thanks for watching, please like this video and subscribe our channel. Thank you so much.